दोस्तों कैसे हो, क्या हाल चाल है? सोचा एक और qna कर देते हैं, लेकिन इस बार आपके सवाल बहुत कम आए। पिछले बार तो बहुत ज़्यादा आए थे, मैं सोच रहा था कि भाई इतने सवाल के जवाब कैसे दूंगा, लेकिन इस बार बहुत लिमिटेड है, तो ठीक है, उन्हीं सवालों का जवाब थोड़ा सा डिटेल में देने की कोशिश करते हैं। स्टार्ट करते हैं फिर। तो सबसे पहला सवाल है, अच्छा परफॉर्मेंस गेमिंग के लिए क्या देखना पड़ता है? जीपीयू, सीपीयू, 3D mark, कैसे पता चलेगा फोन में गेम अच्छा परफॉर्मेंस गेमिंग देगा?
अबे क्या बोल रहा है? पिलियल बोल, पिलियल बोल।
समझ रहे हैं ना आप?
लेकिन सुन के अच्छा लगा।
मतलब सवाल ये कि कैसे पता करें कि उस फोन की गेमिंग परफॉर्मेंस अच्छी किस चीज़ पे डिपेंड करता है, जीपीयू पे, सीपीयू पे, 3D mark पे। तो देखो मोस्टली तो जीपीयू पे डिपेंड करता है कि फ़ोन का जीपीयू जितना स्ट्रांग होगा उतनी बढ़िया गेमिंग परफॉर्मेंस मिलेगी। तो अगर आपको बेस्ट गेमिंग परफॉर्मेंस वाला फ़ोन खरीदना है तो कुछ चीज़ों पे आपको ध्यान देना होगा। सबसे पहले कि आप जिस बजट में फ़ोन खरीद रहे हो उस बजट में कौन सा फ़ोन ऐसा है जिसका प्रोसेसर ज़्यादा पावरफुल है, मतलब उस फ़ोन में ज़्यादा फोकस उसके प्रोसेसर पे किया गया है। हाँ, अगर आप फ्लैगशिप में खरीद रहे हो तो वहाँ पर इक्वेशन चेंज हो जाता है, वहाँ पर बाकी सारी चीज़ें भी मतलब बहुत बढ़िया होती है। लेकिन अगर आप बजट में या फिर मिड रेंज में खरीद रहे हो तो देखना कौन सा फ़ोन है जो परफॉर्मेंस के ऊपर ज़्यादा टारगेट करता है, लोग परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं उस फ़ोन की, यानी कि उसके प्रोसेसर की बात कर रहे हैं। तो अगर प्रोसेसर बढ़िया है तो उसका जीपीयू भी बढ़िया होगा। उसके बाद सेकंड जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है रैम और स्टोरेज। आपके फ़ोन में छह जीबी या फिर एट जीबी रैम तो होना चाहिए और कम से कम one twenty eight G B storage होनी चाहिए। और लास्ट में इंपॉर्टेंस देता हूं मैं रैम स्पीड को और स्टोरेज स्पीड को, क्योंकि जितनी बढ़िया स्टोरेज स्पीड होगी उतना फास्ट एप्लीकेशन लोड होंगे, ओपन होंगे। उसके बाद जितनी बेटर रैम स्पीड होगी उतना रैम मैनेजमेंट बेटर होगा। तो मेरे हिसाब से ये कुछ चीजें मैटर करती है जब आप एक बेस्ट गेमिंग परफॉर्मेंस वाला फोन पिक करते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, iQOO Z9 Turbo कब लॉन्च होगा? तो देखो iQOO Z9 Turbo को लेकर बहुत टाइम से रूमर्स चल रहे थे। उसके बाद काफ़ी सारे टेक यूट्यूबर्स ने उसका चाइनीज़ वेरिएंट इंडिया में इंपोर्ट करवाया, उसका फिर वीडियो बनाया। तो मेरे हिसाब से तो इस मंथ वो लॉन्च होना चाहिए। इस मंथ मतलब जून मंथ की बात कर रहा हूं मैं, तो जून मंथ में वो लॉन्च होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाई ने अंग्रेजी में पूछा, which phone should I wait for, which phone will do good gaming, Realme GT 6 और iQOO Z9 turbo। आ, इसका मतलब क्या है?
हाँ।
कहाँ तक पढ़े हैं आप?
आ, दोपहर तक।
व्हाट?
<laughs> मजाक कर रहा हूँ। तो देखो iQOO Z9 Turbo मेरे हिसाब से तो वर्थ है वेटिंग के लिए, क्योंकि जो Realme GT 6T आया था ना वो ही 31,000 का है। उस हिसाब से देखो ना, हिसाब लगाओ Realme GT 6 कितने का आएगा, 40,000 का। तो मेरे हिसाब से तो Realme GT 6 के बजाय iQOO Z9 Turbo के लिए वेट करना बेटर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, best phone for gaming under 20,000 and 15,000। 15,000 और 20,000 रुपए में कौन से बेस्ट फोन है गेमिंग के लिए? 15,000 के नीचे तो ज़्यादा ऑप्शन नहीं है मेरे हिसाब से, iQOO Z9 Turbo को कंसिडर किया जा सकता है। और उसके बाद 20,000 के नीचे मेरे हिसाब से poco X6 better है, क्योंकि उसमें जो Snapdragon 7s Gen 2 है वो एच डी ग्राफिक में भी 60 एफ को सपोर्ट करता है, जो कि बहुत अच्छी बात है, कैजुअल गेमिंग अच्छी हो जाएगी। लेकिन वो पसंद नहीं तो फिर Realme P1 Pro है, iQOO Z9 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Infinix GT 10 Pro क्या कभी 20K का मिलेगा?
ये राज भी उसी के साथ चला गया सर।
मतलब Infinix GT 10 Pro out of stock हो चुका है, मुझे नहीं लगता वो फिर से स्टॉक में आएगा, और अगर कहीं पे मिल रहा है तो डेफिनेटली महंगा मिल रहा है, क्योंकि इन्फिनिक्स वालों को GT 20 Pro बेचना है तो वो GT 10 Pro को वापस नहीं लाएंगे। आगे जाकर Infinix GT 30 Pro आ सकता है, लेकिन GT 10 Pro मेरे हिसाब से तो वापस नहीं आएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा पर्सनल है, आप अगर YouTube नहीं कर रहे होते तो आज क्या करते? मैं देखो एक का डबल कर रहा होता।
एक का डबल? तू भी एक का डबल करता है क्या का करता है?
ए, पागल हो गया क्या? अरे।
साला ये।
iQOO Neo 9 Pro लिया, उसमें भी हीट हो रहा है भाई, मैं क्या करूं? तो मैंने सर्च किया, इसके ऊपर थोड़े रिसर्च की, तो देखा मैंने कि काफ़ी सारे लोगों ने iQOO की कम्युनिटी में कमेंट किया है कि उनका iQOO Neo 9 Pro heat हो रहा है, स्पेशली गेमिंग के टाइम पे 15 मिनट गेमिंग करो तो हीटिंग का इशू काफ़ी सारे लोगों को आ रहा है। और उन्हीं के पेज पे उन्होंने मेंशन कर रखा है कि अलग अलग सिचुएशन में फ़ोन जब हीट होता है तो क्या करना चाहिए, जैसे कि चार्जिंग के टाइम पे और गेमिंग के टाइम पे। तो वो कुछ बेसिक चीज़ें बताई जो कि मतलब हम भी बता सकते हैं कि भाई गेम खेलते वक्त चार्जिंग पे मत लगाओ फ़ोन, उसके बाद ऐसी जगह पे गेम मत खेलो जहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट आ रही है या फिर वहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा है, या फिर ज़्यादा वॉल्यूम पे मत खेलो, ईयरफोन्स हेडफोन्स का यूज़ करो। अब ये तो कुछ बेसिक टिप्स है जो कि कोई भी दे सकता है, जिससे ज़्यादा डिफरेंस पड़ेगा नहीं, बस कुछ ही डिग्री में टेम्परेचर कम होगा, लेकिन वो ओवर हीटिंग का इशू पूरी तरह से तो नहीं जाएगा। उसके लिए अब कंपनी को ही कुछ करना पड़ेगा कि भाई अगर सॉफ्टवेयर का इशू है तो अपडेट लेकर आओ, उससे फिक्स करो, और हार्डवेयर का इशू है फिर तो भाई सर्विस सेंटर फिर जाना पड़ेगा और इनको कुछ सर्विस देनी पड़ेगी फ्री में। तो अब हम बस यही कह सकते हैं कि भाई दुआ करेंगे कि आगे जाकर कोई अपडेट आए जिसकी वजह से चीज़ें फिक्स हो, और होनी चाहिए भाई, क्योंकि 35,000 इस फ़ोन के लिए ले रहे ब्रांड्स, जो कि कम नहीं है। और बहुत बार ऐसा होता है कि जब ब्रांड कम प्राइस में बहुत सारी चीज़ें दे देते हैं ना, तो ऐसा कुछ सामने आता है, कुछ बड़ा इशू सामने आता है जिसको फिक्स करना कंपनी के लिए भी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है और जिसकी वजह से यूजर्स को दिक्कत आती है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, भाई Realme GT 5 Pro India में कब लॉन्च होगा? Realme GT 60 launch हुआ है तो क्या GT 5 Pro series नहीं आएगी क्या? देखो जो Realme GT 5 Pro है वो चाइना में लॉन्च हुए टाइम हो चुका है, लगा था उसके बाद कि इंडिया में ये सीरीज आएगी, फिर ऐसा लगा कि नाम चेंज करके आएगी, लेकिन अभी देखा हमने Realme GT 60 आया और फिर Realme GT 5 पता नहीं कहाँ चला गया। मेरे ख्याल से एक तो ये सीरीज़ आएगी नहीं, या फिर जो Realme GT 5 Pro China में लॉन्च हुआ है वो रीनेम होकर इंडिया में Realme GT 6 नाम से आ सकता है, जो कि ऑब्वियसली महंगा तो सेल होगा चालीस हज़ार से ऊपर, क्योंकि वहाँ पर ही कुछ thirty eight thirty nine thousand का इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करे तो उतने का गया है। तो बस इतने ही सवाल थे। अगर इसके बाद कोई आपका सवाल है तो इस वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हो, मैं वहाँ पर रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और बाकी अगर किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट में वो भी बता देना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।